लेकिन मैं जिन कवित्री को बुलाना चाहता हूं, कोई हास प्रयास नहीं, आपको प्रभु श्री राम की झलक दिखेगी, कभी मुरली वाले की झलक दिखेगी, उनकी गीतों में आप आराधना में खो जाएंगे, साधना में खो जाएंगे। एक ऐसी कवित्री जिन्होंने गीत न सिर्फ सुनाया है बल्कि जिया है, उनका स्वभाव ही भक्तिमय है। आपकी तालियों की गड़गड़ाहट के साथ ब्रज से आई हुई डॉक्टर रुचि चतुर्वेदी जी को निवेदन करना चाहता हूं। चंद्रसेन विराट जी हमारे इंदौर से बड़े गीतकार, उनकी चार पंक्तियां निवेदन करिएगा रुचि दीदी से कि ओस को आंसू बनाया जाएगा, दर्द में भी मुस्कुराया जाएगा, और जिंदगी भर की कमाई गीत है, अब गीत ही ओढ़ा बिछाया जाएगा। जोरदार तालियों से आदरणीय रुचि दीदी।
बहुत देर से निश्चित रूप से ताली बजाते हुए थक गए हैं आप। मां सरस्वती के श्री चरणों में प्रणाम करती हूँ, भगवान श्री राम मां जानकी के चरणों में नमन करती हूँ, वंदन करती हूँ, पावन मंच को प्रणाम करती हूँ। और अजय भैया अर्श देकर गए हैं, निश्चित रूप से उत्कर्ष देकर गए हैं। श्रद्धेय हेम दादा तक पहुंचना है, उनकी अध्यक्षता में कार्यक्रम हो रहा है, उनकी गरिमामय उपस्थिति को प्रणाम करती हूँ। एक बार पुनः निवेदन करना चाहती हूँ, साक्षी और मेरी बहन मीरा तिवारी के लिए एक बार जोरदार तालियां बजा दीजिए अविस्मरणीय कार्यक्रम के लिए। आभार व्यक्त करती हूँ आदरणीय पंकज मिश्रा जी। और शब्द ब्रह्म होता है, अजय भैया ने जो शुभकामनाएं आपको प्रेषित की हैं, मुझे लगता है भगवान श्री राम ने उनके मुख से वे शब्द उद्धृत किए हैं और वो शुभकामनाएं आप तक पहुंचे। 24 की प्रतीक्षा में हम सब।
क्या बात है, वाह,
आइए प्रारंभ करना चाहती हूँ। सर्वप्रथम आपको ब्रज में ले चलती हूँ, अवध का प्रणाम ब्रज तक पहुंचाती हूँ और ब्रज का प्रणाम अवध को निवेदित करती हूँ। आप सबकी गरिमामय उपस्थिति को प्रणाम करती हूँ। आइए ब्रज चलते हैं। और वैसे भी फाग का महीना है, फागुन का महीना है और होली का त्योहार निकट है। प्रणाम करती हूँ। आइए
स्वागत है, वाह दीदी।
ब्रज राज को नाम रटे रसना, बस राधे राधे गाए रयो।
हाँ,
ब्रज राज को नाम रटे रसना, बस राधे राधे गाए रयो।
क्या बात है,
सिगरो ब्रज धाम कन्हैया की मुरली के गीत सुनाए रहो। मन वृंदावन की पावन रज, मन वृंदावन की पावन रज, माथे पर नित्य लगाए रहो। मन वृंदावन की पावन रज, माथे पर नित्य लगाए रहो। जीवन तरिबे को या जग को, जीवन तरिबे को या जग को, ब्रज में ब्रज धाम बुलाए रहो। जीवन तरिबे को या जग को, ब्रज में ब्रज धाम बुलाए रहो।
क्या बात है,
और इस गंगा तट को प्रणाम करते हुए आइए एक बार पुनः निवेदन करना चाहती हूँ कि जोरदार तालियां बजाइए बहुत बेहतरीन संचालन के लिए अमित भैया के लिए।
वाह वाह,
मैं प्रणाम करती हूँ गंगा के तट को और बताया कि मैं गणित विषय पढ़ाती हूँ। उस विषय में मैं टेक्निकल कैंपस में मैकेनिकल और कंप्यूटर साइंस के बच्चों को मैथमेटिक्स पढ़ाया करती हूँ। हम बताते हैं कि बिंदुओं को मिलाकर रेखा बनती है, तब पंक्तियां समर्पित करती हूँ, आप तक पहुँचाती हूँ।
स्वागत है स्वागत है दीदी।
मैं बिंदु से रेखा बनाने चली हूँ, मैं बिंदु से रेखा बनाने चली हूँ, मैं सागर से नदियाँ मिलाने चली हूँ, मैं सागर से नदियाँ मिलाने चली हूँ। निकट आओ तट पे छुपे क्यों खड़े हो, निकट आओ तट पे छुपे क्यों खड़े हो, मैं गीतों की गंगा बहाने चली हूँ, मैं गीतों की गंगा बहाने चली हूँ, मैं बिंदु से रेखा बनाने चली हूँ।
छुपे, क्या बात है, बहान, क्या बात है दीदी, वाह
जहाँ तक मेरी आवाज़ जा रही है, मेरा निवेदन है कि बहुत अधिक देर तक काव्य पाठ नहीं करूँगी, लेकिन निवेदन स्वीकार कर लीजिएगा, वहाँ पीछे स्थान ले लीजिएगा। जो लोग भी खड़े हैं, सूरज भैया आपसे भी निवेदन है, सबको बुला के लाइएगा। आइए एक गीत जिसके लिए अमित भैया ने विशेष रूप से कहा है, उसकी केवल दो पंक्तियां अगर आप तक पहुंच गई और हम ब्रज में पहुंच गए तो मैं उस गीत को पूरा करना चाहती हूँ।
जी,
केवल दो पंक्तियां समर्पित करती हूँ आपको और इस प्रांगण को समर्पित करते हुए क्या भाव है कहना चाहती हूँ।
स्वागत है दीदी।
आप कभी वृंदावन अवश्य गए होंगे और वृंदावन में एक स्थान है निधिवन। वहां पर भगवान श्री कृष्ण और मां राधा का प्रेम पुष्पित और पल्लवित हुआ। उन चरणों में प्रणाम करते हुए भाव कहती हूँ, क्या भाव है? प्रेम तुलसी के दल सी सजी राधिका, प्रेम तुलसी के दल सी सजी राधिका, हर निधिवन बसी कृष्ण की पाखुरी। प्रेम तुलसी के दल सी सजी राधिका, हर निधिवन बसी कृष्ण की पाखुरी। एक उंगली पे गिरिराज को धर लिया, एक उंगली पे गिरिराज को धर लिया, 10 की 10 उंगलियों से बजी बांसुरी। एक उंगली पे गिरिराज को धर लिया, 10 की 10 उंगलियों से बजी बांसुरी। प्रेम तुलसी के दल सी सजी राधिका। मैंने आपसे तालियों के लिए नहीं कहा, फिर भी इतना आशीष मिला है। मैं निवेदन करती हूँ, इसका बंद समर्पित करती हूँ। क्या भाव है और उस प्रेम को प्रणाम करते हुए कहना चाहती हूँ कि क्या भाव व्यक्त किए गए। कृष्ण राधा को सरगम सुनाते रहे, कृष्ण राधा को सरगम सुनाते रहे, सुनते सुनते मगन तन तमूरा हुआ। कृष्ण राधा को सरगम सुनाते रहे, सुनते सुनते मगन तन तमूरा हुआ। प्रीत पावन हुई प्राण दीपक जले, तृप्त के भावले मन मयूरा हुआ। नैन ने नैन से ही समर्पण किया, नैन ने नैन से ही समर्पण किया, आंसुओं ने मगन को भरी आजुरी। नैन ने नैन से ही समर्पण किया, आंसुओं ने मगन को भरी आजुरी। एक उंगली पे गिरिराज को धर लिया, 10 की 10 उंगलियों से बजी बांसुरी। प्रेम तुलसी के दल सी सजी राधिका। मुझे लगता है मुझे अपना काव्य पाठ संक्षिप्त करना पड़ेगा।
मैं चाहता हूं एक बार तालियां, ऐसे गीत पर तालियों की गड़गड़ाहट हो।
आभार व्यक्त करती हूँ, बहुत आभार व्यक्त करती हूँ क्योंकि आपने इतना आशीष
एक बार तालियों की गड़गड़ाहट ऐसे गीत पर होनी चाहिए, जोरदार तालियों।
आभार, बहुत
वाह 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 दीदी,
आपका इतना आशीष मिला है इन पंक्तियों को। आइए मैं प्रभु श्री राम के चरणों में समर्पित करना चाहती हूँ जिन पंक्तियों के लिए मुझे पूरे मंच ने आदेश दिया है। भगवान श्री राम के चरणों में प्रणाम करते हुए माता जानकी और प्रभु श्री राम के चरणों में मेरी ये पंक्तियां निवेदित हैं। और आज ऐसे दिव्य मंदिर के दर्शन करके निश्चित रूप से मुझे लगता है मेरी पंक्तियां धन्य हो जाएंगी, क्योंकि प्रभु आज स्वयं सुनेंगे। मैं समर्पित करना चाहती हूँ इस छोटे से निवेदन के साथ कि तालियों का तरन्नुम मेरे गीत को दे दीजिएगा। 500 वर्षों की प्रतीक्षा के बाद 5 अगस्त को ये समय आता है कि प्रभु श्री राम के मंदिर निर्माण के लिए शिलान्यास प्रारंभ होता है। और जब ये समय आता है तो लेखनी चाहती है कि प्रभु आपके दर्शन करने आना चाहते हैं, लेकिन कोरोना का कठिन काल है, हमारा प्रणाम स्वीकारिएगा। तब क्या कहती है लेखनी, वो भाव आप तक पहुंचाना चाहती हूँ। और क्या भाव है समर्पित करती हूँ, आप तक पहुंचे तो तालियों के साथ मेरा साथ दे दीजिएगा। क्या भाव है, क्या कहा प्रभु श्री राम से।
स्वागत, स्वागत है दीदी।
तन से भले न जा पाए हम, तन से भले न जा पाए हम, घर से करें प्रणाम, तन से भले न जा पाए हम। केवल आप ताली बजा रहे हैं, बाकी सबका भी साथ मिल जाए तो निश्चित रूप से ये पंक्तियां आशीष लेकर जाएंगी। तन से भले न जा पाए हम, तन से भले न जा पाए हम, घर से करें प्रणाम, मन से ही मिलकर पहुंचो सब अवधपुरी के धाम। बोलो राम बोलो राम बोलो राम राम राम, बोलो राम बोलो राम बोलो राम राम राम। यहाँ लिखा हुआ है धर्म की जय हो, प्राणियों में सद्भावना हो, विश्व का कल्याण हो, और विश्व का कल्याण करने के लिए प्रभु श्री राम यहाँ स्वयं विराजित हैं। तन से भले न जा पाए हम, तन से भले न जा पाए हम, घर से करें प्रणाम, मन से ही मिलकर पहुंचो सब अवधपुरी के धाम। बोलो राम बोलो राम बोलो राम राम राम, बोलो राम बोलो राम बोलो राम राम राम। अब तालियां बजाते रहिएगा। क्या भाव व्यक्त किए थे? एक ईंट अपने घर पर तुम, एक ईंट अपने घर पर तुम राम नाम की रख लेना। एक ईंट अपने घर पर तुम राम नाम की रख लेना।
अक्षत रोली चंदन जल से उसका पूजन कर लेना। राम नाम के दीप जलाकर, राम नाम के दीप जलाकर दीपावली मनाएंगे। राम नाम के दीप जलाकर दीपावली मनाएंगे। पुष्पों से घर आंगन ड्योढ़ी मंदिर सभी सजाएंगे।
क्या बात है।
पूजन सरयू के तट होगा, हाँ पूजन सरयू के तट होगा। गाते जय श्री राम, मन से ही मिलकर पहुँचो सब अवधपुरी के धाम।
क्या बात है।
बोलो राम बोलो राम बोलो राम राम राम, बोलो राम बोलो राम बोलो राम राम राम। अंतिम पंक्तियां इस प्रांगण को समर्पित करना चाहती हूँ, बहुत आभार। अंतिम पंक्तियां, और निश्चित रूप से ये प्रणाम माता जानकी के चरणों में करती हूँ कि क्या भाव है। जिस पल की थी हमें प्रतीक्षा, जिस पल की थी हमें प्रतीक्षा, जीवन में वो पल आया। जिस पल की थी हमें प्रतीक्षा, जीवन में वो पल आया। नैना दर्शन पाएंगे, कितने पुण्यों का फल पाया। राम सिया के दर्शन पाकर, राम सिया के दर्शन पाकर कष्ट सभी मिट जाएंगे। अभी तक निवेदन नहीं किया था मैंने आपसे, अब निवेदन कर रही हूँ और राम जानकी के मंदिर के प्रांगण में निवेदन कर रही हूँ। मैं बिटिया हूँ तो आदेश भी दे सकती हूँ। जिस पल की थी हमें प्रतीक्षा, जीवन में वो पल आया। जिस पल की थी हमें प्रतीक्षा, जीवन में वो पल आया। नैना दर्शन पाएंगे, कितने पुण्यों का फल पाया। राम सिया के दर्शन पाकर, राम सिया के दर्शन पाकर कष्ट सभी मिट जाएंगे। राम सिया के दर्शन पाकर कष्ट सभी मिट जाएंगे। कोटि कोटि कंठों के स्वर जय हो जय हो जय हो गाएंगे। दसों दिशाओं में गूंजेगा, हाँ दसों दिशाओं में गूंजेगा रघुनंदन का नाम। मन से ही मिलकर पहुँचो सब अवधपुरी के धाम। बोलो राम बोलो राम बोलो राम राम राम, बोलो राम बोलो राम बोलो राम राम राम। जय जय श्री राम।
जय श्री राम।
आवाज एक बार पुनः वहां तक पहुंचे। जय जय श्री राम, जय श्री राम।
जय श्री राम,
अंतिम पंक्तियां मैं उन सैनिकों को प्रणाम करते हुए मैं अपने काव्य पाठ को संक्षिप्त करती हूँ और उन सैनिकों को प्रणाम करते हुए केवल कुछ पंक्तियां समर्पित करना चाहती हूँ। आदरणीय akhilesh dwivedi जी को सुनना है। मैं अपने गीत को छोटा करती हूँ। एक सैनिक की पत्नी प्रतीक्षा में बैठी है, बरदा के इस गांव को प्रणाम करती हूँ। और क्या भाव है उस सैनिक की पत्नी के, वो प्रतीक्षा में बैठी हुई पत्नी क्या कहती है, समर्पित करती हूँ गीत की पंक्तियां।
स्वागत।
तेरे प्रेम की ओढ़ चुनरिया, उनको प्रणाम कीजिएगा जो सीमा पर हमारी रक्षा के लिए तैनात हैं, उनको प्रणाम करते हुए, और यहाँ पे बताया गया कि पुलिस के जवान यहाँ पे मौजूद हैं, उन तक पहुंचाती हूँ। तेरे प्रेम की ओढ़ चुनरिया, तेरे प्रेम की ओढ़ चुनरिया, डोलू मन के गाँव रे, राग निहारूं कब से तेरी बैठी पीपल छाँव रे, राग निहारूं कब से तेरी बैठी पीपल छाँव रे, तेरे प्रेम की ओढ़ चुनरिया, डोलू मन के गाँव रे, राग निहारूं कब से तेरी बैठी पीपल छाँव रे, राग निहारूं कब से तेरी बैठी पीपल छाँव रे। अभी तक केवल निवेदन किया था, अब मैं राम की सौगंध है उस देशभक्त पत्नी के भाव आप तक पहुंचाती हूँ और तालियों के साथ मुझे विदा कीजिएगा। मैं अपने गीत को संक्षिप्त करती हूँ, आप तक पहुंचाती हूँ कि वो देशभक्त पत्नी क्या कहती है। लाल महावर लगे मेरे इन पाँव की चिंता मत करना, लाल महावर लगे मेरे इन पाँव की चिंता मत करना, सीमा पर जागे रहना तुम गाँव की चिंता मत करना, सीमा पर जागे रहना तुम गाँव की चिंता मत करना, ठिठुरन हो या कड़ी धूप हो, ठिठुरन हो या कड़ी धूप हो, छाँव की चिंता मत करना, ठिठुरन हो या कड़ी धूप हो, छाँव की चिंता मत करना, लगे युद्ध में चोट अगर तो, लगे युद्ध में चोट अगर तो, घाव की चिंता मत करना, लगे युद्ध में चोट अगर तो, घाव की चिंता मत करना, धन्य धन्य हो जाऊंगी छूकर, धन्य धन्य हो जाऊंगी छूकर तेरे घायल पाँव रे। राह निहारूं कब से तेरी बैठी पीपल छाँव रे, राह निहारूं कब से तेरी बैठी पीपल छाँव रे। बहुत बहुत आभार। भारत माता की।